नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Rashtra Defence Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और मैं मृगांक भारद्वाज लगातार आपको पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवा रहा हूँ। आज मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा SYNONYMS। जी हाँ, एनडीए सेकंड 2017 में जो पेपर आया था उसके SYNONYMS मैं डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले डायरेक्शंस देखिए, आपको दिया हुआ है each item in this section consist of a sentence which an underlined word followed by four options. यहाँ पे जो SYNONYMS के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, एक वर्ड आपको अंडरलाइन किया रहेगा। Select the option that is nearest in meaning. Nearest in meaning का मतलब होता है कि अंडरलाइंड वर्ड का जो सबसे करीबी अर्थ वाला शब्द है वो आपको चूज करना है and mark your response in your answer sheet accordingly. और फिर उसको चूज करके आंसर शीट में आपको अपना आंसर मार्क करना है। तो आइए देखते हैं question number one, the discussion was wound up after a long and fruitful exchange of views. किसी टॉपिक पे डिस्कशन हुआ और डिस्कशन काफी लंबा चला। फ्रूटफुल, फ्रूटफुल का मतलब है कि उसका रिजल्ट निकला, ठीक है, और एक्सचेंज ऑफ व्यूज जो हुए उसका एक अच्छा रिजल्ट निकला। डिस्कशन के बाद क्या किया गया, वाउंड अप किया गया। तो देखिए वाइंड अप एक फ्रेजल वर्ब है। फ्रेजल वर्ब किसको बोलते हैं? वर्ब और प्रेपोजिशन के कॉम्बिनेशन को फ्रेजल वर्ब बोलते हैं। अब पास्ट में था तो सेकंड फॉर्म ले लिया, वाइंड का वाउंड। तो इसका वाइंड अप का मीनिंग होता है फ्रेजल वर्ब का कंक्लूड करना, मतलब निष्कर्ष। मीटिंग लंबी चली तो रिजल्ट निकल गया तो कंक्लूजन मिल गया। तो यहाँ पे D option is our correct answer. बाकी के ऑप्शन के मीनिंग भी समझना आपके लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि हो सकता है कि आगे के एग्जाम्स में आपको इन वर्ड्स में से कोई मिल जाए। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। पोस्टपोन का मतलब होता है किसी चीज को टालना, ठीक है, कैंसिल करना नहीं, टालना, उसकी डेट को बढ़ा देना, डिले कर देना। कट शॉर्ट का मतलब होता है कम कर देना, किसी चीज की लेंथ को या टाइम को कम कर देना। इंटरप्ट का मतलब होता है बीच में बाधित कर देना, परेशान करना, कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर देना, उसका मतलब होता है इंटरप्ट। इंटरप्शन एक वर्ड और बनता है। आगे देखिए question number two, he was fully alive to the need for making adjustments. Alive to, again phrasal verb पे क्वेश्चन आ गया। अलाइव टू फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है किसी चीज की जानकारी होना, अवेयरनेस को बोलते हैं। तो एडजस्टमेंट्स को लेकर वो बहुत ज्यादा सतर्क था, ये वाक्य का अर्थ है। सी ऑप्शन सीधा सीधा नजर आ गया है, अवेयर ऑफ, ठीक है। कंसर्न्ड अबाउट का मतलब होता है किसी चीज को लेकर के चिंतित होना।
वरीड अबाउट का भी मतलब सेम ही हो जाएगा, किसी चीज़ को लेकर के चिंता करना। इनडिफरेंट का मतलब होता है उदासीन, मतलब किसी चीज़ को लेकर न्यूट्रल, ना दुखी होना ना सुखी होना। तो यहाँ पे सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the police officer tried to intimidate the witness but in vain, कि पुलिस अधिकारी ने विटनेस यानी कि गवाह को डराने की कोशिश की परंतु सब व्यर्थ हो गया। वेन का मतलब होता है वर्थलेस, जो यूजलेस हो, जिसका कोई अर्थ ना निकले, यूज ना निकले। तो यहाँ पे इंटिमिडेट का मतलब डराना, तो frighten, C option correct answer. Inform का मतलब जानकारी देना, इंफॉर्मेशन का मतलब जानकारी। रिवार्ड का मतलब होता है प्राइज, पुरस्कार। परसुएड का मतलब होता है टू कैरी ऑन और टू कंटिन्यू, किसी चीज को करना। आगे देखिए question number four, we must adopt drastic measures to control population growth, कि हमें करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा? ड्रास्टिक मेजर्स, बड़े-बड़े हमको कदम उठाने पड़ेंगे ताकि जनसंख्या के विकास को क्या किया जा सके, रोका जा सके या कंट्रोल किया जा सके। तो ड्रास्टिक का मतलब होता है बड़े कदम, intense, big steps to be taken. Okay, तो इंटेंस का सिनोनिम हो जाएगा सीवियर, तो D option will be correct answer. Simple मतलब साधारण, तो साधारण कदमों से तो पॉपुलेशन रुकेगी नहीं। ड्रामेटिक नाटकीय, कोई रिलेवेंसी नहीं है वर्ड का यहाँ पे। रियलिस्टिक मतलब वास्तविक। आगे चलिए, he is extremely meticulous in his approach, वह अपने कार्य को लेकर के या अपनी स्किल्स को लेकर के या अपने तरीकों को लेकर काफ़ी ज़्यादा मेटिकुलस है। मेटिकुलस का मतलब होता है केयरफुल, बहुत ही ज़्यादा कठिनाई, ए, ए, मेहनत से कोई काम करते हैं, सतर्कता से कोई काम करते हैं, तो उसको हम लोग मेटिकुलस बोल सकते हैं। मेटिकुलस का एक और सिनोनिम आप डिलीजेंट भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल नहीं होगा, careful, B option will be correct answer. Fair का मतलब जो चीज़ सही है, जेन्युइन है। रीजनेबल का मतलब तार्किक, तो B option is your correct answer. आगे देखिए, the experts minute examination brought to light some important clues, कि एक्सपर्ट ने जो एक एक चीज को बारीकी से जांचा उसके कारण कुछ महत्वपूर्ण हिंट मिल गए। तो माइन्यूट का मतलब होता है एकदम सूक्ष्म परीक्षण, तो क्विक नहीं होगा, क्विक तो जल्दीबाजी, सुपरफिशियल मतलब ऊपर ऊपर से, प्रोलोंग्ड का मतलब लंबे समय से, तो डिटेल्ड यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो माइन्यूट एग्जामिनेशन किया मतलब डिटेल्ड में एग्जामिनेशन किया एक्सपर्ट ने और उससे बहुत सारे महत्वपूर्ण क्लू मिल गए। आगे देखिए, the decision of the union government to repeal the urban land ceiling has been welcomed by all. सरकार ने जो निर्णय लिया है कि अर्बन लैंड सीलिंग एक्ट, मतलब अर्बन मतलब रिलेटेड टू सिटी, तो सिटी के अंदर जो ज़मीन यूज़ करनी है उसको कम करने के संदर्भ में कोई कानून पारित किया है और उसका सबने क्या किया है, स्वागत। तो रिपील का मतलब होता है किसी चीज़ को रद्द कर देना, टू कैंसल। तो C option will be correct answer. Amend का मतलब होता है इंप्रूवमेंट। आपने अक्सर सुना होगा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, संविधान संशोधन। सप्रेस का मतलब होता है किसी चीज को दबाना या दमन करना। विदहोल्ड का मतलब होता है किसी चीज को पकड़ के रखना। तो यहाँ पे C option will be correct answer. Repeal का सिनोनिम क्या हो जाएगा, कैंसल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, this is his maiden appearance on the screen. Maiden का मतलब होता है फर्स्ट, ठीक है, मेडन का मतलब क्या होता है, फर्स्ट। तो this is his first appearance on the screen, पहली बार स्क्रीन के सामने आया था या पहली बार स्क्रीन के सामने उपस्थित हुआ था। लास्ट आखिरी होता ही है। गर्लिश मतलब related to girl, girlish voice के लिए आ सकता है, किसी की लड़की जैसी आवाज हो तो आप बोल सकते हैं he has a girlish voice, girlish, uh, behaviour, girlish gestures, इस तरीके से यूज किया जाता है। शाई का मतलब आप समझते ही हैं, जो शर्म करता है, संकोच करता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, at the end of the marathon everybody was exhausted. काफी आसान सवाल एनडीए के लिहाज से। एग्जॉस्टेड का मतलब होता है थका होना, और मैराथन आप जानते हैं लॉन्ग रेस को बोलते हैं, तो लंबी रेस के बाद में हर व्यक्ति थक जाएगा, तो tired will be your correct answer and tired is a synonym of exhausted. Weakened मतलब कमजोर होना, ऑनर्ड मतलब सम्मानित, सेटिस्फाइड मतलब संतुष्ट। अगला सवाल देखिए, he gave me a counterfeit coin. उसने मुझे एक काउंटरफिट कॉइन दिया। काउंटरफिट का मतलब होता है नकली, तो नकली को इंग्लिश में क्या बोल देंगे, फेक बोल देंगे कि नहीं बोल देंगे? तो B option is your correct answer. Rare का मतलब जो चीज कम हो, कम क्वांटिटी में अवेलेबल हो, ठीक है। जैसे कई बार आपने सुना होगा कि ये एनिमल स्पीशीज, जानवर की प्रजाति क्या है, रेयर है, क्योंकि कम मिलती है। अनमेच्योर्ड मतलब जो परिपक्व नहीं है, और मैच्योर्ड मतलब परिपक्व। पहले के लेक्चर्स में भी बता चुका हूं कि कभी भी प्रीफिक्स या सफिक्स लगता है तो वर्ड के मीनिंग को अपोजिट कर देता है। तो अन यहाँ पे मैच्योर के साथ प्रीफिक्स लगा तो इसके मीनिंग को क्या कर दिया, अपोजिट कर दिया। इंफीरियर का मतलब तुच्छ और सुपीरियर का मतलब अच्छा, तो सुपीरियर का अपोजिट होता है इंफीरियर। तो this is the way you solve synonym question. सीखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।